सुप्रभात बच्चों, बेटा आज हम करेंगे अध्याय नंबर आठ, हिमालय की एक घटना, उसका बुक वर्क बचा हुआ है, आज हम वो करेंगे। ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है भाषा बोध में दिए गए शब्दों के लिंग निर्णय कीजिए। लिंग निर्णय का मतलब होता है कि आपको ये बताना है कि ये शब्द पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग। तो पहाड़ शब्द है ये पुल्लिंग है, दर्रा शब्द है ये पुल्लिंग है, घाटी शब्द स्त्रीलिंग है, ग्लेशियर शब्द पुल्लिंग है, सरोवर पुल्लिंग है, तंबू पुल्लिंग है, गुफा स्त्रीलिंग है, गडरिया पुल्लिंग शब्द है, धूप स्त्रीलिंग शब्द है, बर्फ स्त्रीलिंग शब्द है, नाला पुल्लिंग शब्द है, अंधियारा पुल्लिंग शब्द है। आंधी होती तो स्त्रीलिंग, अंधियारा हो गया तो पुल्लिंग हो गया। प्रश्न नंबर ख, दिए गए शब्दों को वाक्य में प्रयोग कीजिए। आप अपनी तरफ से वाक्य कुछ भी बना सकते हैं, ठीक है, ज़रूरी नहीं जो मैंने लिख दिया वो ही आप लिखें। मुझे तो तब पता चलेगा कि आपको आते हैं जब आप इनसे अलग बनाएंगे। वाक्य में शब्दों से वाक्य बनाने का मतलब है कि ये शब्द है, जब आप वाक्य बनाएं उसमें यूज हों। हिमालय को देखकर लोगों में उत्साह आ जाता है। क्यों आ जाता है? हिमालय ऊंचा है। उमंग, लोगों के दिल और दिमाग में ताजगी की उमंग पैदा हुई। ऊंचा, हिमालय पर्वत बहुत ऊंचा है। ऊंचाई, हम हिमालय पर हजार फुट की ऊंचाई पर गए। सूनापन, अमरनाथ की गुफा में सूनापन था। तो आप इनके अलावा बनाएंगे। प्रश्न नंबर ग, लिखित स्थूल पद व्याकरण की दृष्टि से क्या है? स्थूल पद का मतलब है जो अंडरलाइन कर रखी है सभी पे, ये शब्द हैं, ये कैसे शब्द हैं, किसमें, व्याकरण की दृष्टि से कैसे शब्द हैं ये। इधर देखिए, हमारी शब्द है ये विशेषण है और मुश्किलें शब्द हैं ये संज्ञा शब्द है। धीरे धीरे शब्द है ये क्रिया विशेषण शब्द है। सकरी दे रखा है ये शब्द है ये विशेषण है, क्योंकि राह की विशेषता बताई गई है कि राह कैसी है। ठीक है, यहाँ पर क्रिया विशेषण कैसे हैं, बढ़ता गया, क्रिया की विशेषता बताई गई है। ठीक है, हमारा हमारी ये तो आपको पता ही है कि विशेषण होता है, और मुश्किलें शब्द है, ये संज्ञा है। अगला देखिए, अमरनाथ की गुफा यहाँ से आठ किलोमीटर दूर है। अमरनाथ क्या है जी? संज्ञा है। यहाँ क्या है? क्रिया विशेषण। हवा ठंडी थी, हवा क्या है? संज्ञा शब्द है। आज का होमवर्क है बेटा, जो बुक वर्क में मैंने भरवाया है, आप अपनी बुक में फिल करेंगे। धन्यवाद।